क्या आज के डेट में 1080p gaming के लिए 8GB VRAM enough है? Is 8GB VRAM enough for 1080p gaming in 2023? अब आप लोग सोच रहे होंगे ये सवाल मेरे मन में कैसे आया भाई। अब हुआ क्या कि मैं 3070 Ti use करता हूं जिसमें 8GB की VRAM आती है, और मैंने यहाँ पे एक गेम रिकॉर्ड किया the last of us part 1 अपने गेमिंग चैनल के लिए। यहाँ पे मुझे एक प्रॉब्लम ये फेस करना पड़ा कि भाई CPU यूजेस तो एकदम तगड़ा हाई जा ही रहा था, ऊपर से VRAM 1080p medium settings पे भी 8GB सेचुरेट हो जा रहा था। सो, Nvidia ने जो 3000 सीरीज में 8GB VRAM के साथ कार्ड्स निकाले हैं, जैसे अपना 3060 Ti हो गया, 3070 हो गया, 3070 Ti हो गया, जो कि भाई परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा देते हैं, भर भर के 100-100 FPS निकालेंगे आपके 1080p resolution पे। बट अब अगर आपने इतना पैसा खर्चा किया है हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स पे गेमिंग करना चाहोगे ना ट्रिपल ए गेम्स में, but unfortunately sad to say eight G B V RAM अगले एक दो साल में जो नए गेम आएंगे उनमें इनफ नहीं रहेगा 1080p ultra settings gaming करने के लिए। आपका graphics card भले ही पावरफुल हो उतना, but eight G B V RAM आपको वहां पे बॉटल नेकिंग फैक्टर बन जाएगा। अभी हम लोग यहाँ पे कंप्यूटर में चलाने जा रहे हैं कुछ heavy triple A games 1080p resolution पे, देखते हैं eight G B V RAM ultra possible settings पे इनफ रहती है कि नहीं। तो आ जाओ भाई कंप्यूटर स्क्रीन पे। अब जैसे पहला गेम यहाँ पे मैंने साइबर पंक चलाया है, जो कि चलाया है 1080p resolution पे। ग्राफिक्स क्वालिटी यहाँ पे अल्ट्रा पे सेट है, सब कुछ हाई कर दिया है मैंने, रे ट्रेसिंग भी साइको पे सेट है, ठीक है। अब उस केस में यहाँ पे हमारा जो मेमोरी यूजेस है, यहाँ पे नजर रखना, ये अपना 6500 है, बोले तो 6.5 GB। तो इस केस में तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चला लोगे आप 1080p resolution पे, ठीक है। But 3070 Ti was a 1440p card, Nvidia ने मार्केटिंग की थी 1440p पे ये गेमिंग करा के देगा आपको। तो अगर हम लोग इसको 1440p पे चलाएं, यहाँ पे मैंने Nvidia control panel में जाके है ना एक कस्टम रिजोल्यूशन बनाया है 2560 बाई 1440p, जो कि हम लोगों के 1080p resolution के ऊपर ही 1440p स्केल्ड रिजोल्यूशन चलाएगा। टेक्निकली 1440p पे चल रहा होगा गेम, ठीक है। तो वो हम लोग अप्लाई कर देते हैं, देखते हैं eight G B V RAM enough रहता है कि नहीं। FPS तो बहुत कम मिलने वाले हैं, लेकिन हम लोगों को यहाँ पे VRAM से मतलब है। ये देखो VRAM jump up हो गया डायरेक्टली 7278 MB पे, बोले तो 7.2 GB पे। सो इस केस में VRAM enough है 1440p gaming के लिए भी। अब नेक्स्ट गेम चलाते हैं हम लोग स्पाइडरमैन रिमास्टर्ड। सो ये मैंने चलाया है स्पाइडरमैन रिमास्टर्ड। आप यहाँ पे देख सकते हो VRAM यूजेस 6.7 GB जा रहा था अभी अभी, और ये हम लोगों ने चलाया यहाँ पे 1080p resolution पे। ये देखो सब कुछ ऑन है, हाई सेटिंग्स पे, रे ट्रेसिंग भी वेरी हाई पे है सेट किया हुआ। ऑब्वियसली रे ट्रेसिंग आप ऑन करोगे ही, इतना खर्चा किया अगर आपने 3060 Ti, 3070, 3070 Ti लेने में, जो कि eight G B V RAM के साथ आते हैं। अब FPS यहाँ पे आपको कम लग रहे होंगे क्योंकि मेरा प्रोसेसर है Ryzen 5 3600, जो कि बॉटल नेक कर रहा है इस graphics card को। उससे हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है मेमोरी vram से। 6.7 GB यहाँ पे मैक्सिमम गई थी। और रैम यूटिलाइजेशन देखो भाई, ऑलमोस्ट 15 GB, इसका मतलब एटलीस्ट 16 GB RAM चाहिए आपको आज के ज़माने में 1080p पे गेमिंग करने के लिए। इससे ये भी पता चल जाता है। पता है रे ट्रेसिंग में गेम्स ज़्यादा vram लेते हैं क्योंकि रे ट्रेसिंग रिफ्लेक्शंस जो देख रहे हो आप ये चिकने चिकने, वो इंप्लीमेंट करने के लिए और vram लगता है। अभी इसके हिसाब से तो 8 GB enough है इसको 1080p पे रन करने के लिए, बट इससे आपको ये पता चल गया होगा कि हाई सेटिंग्स पे भी अगर आपको चलाना है तो at least six gigabytes of RAM तो आपको चाहिए होगा, जो आर टी एक्स 2060 में होता है। अगर उससे कम, अगर फोर जी बी vram है तब आपको लो या मीडियम सेटिंग्स के मिक्सचर से ही काम चलाना पड़ेगा। And now we are playing God of War, सबका favourite, at 1080p resolution ultra possible settings. मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, ये देखो अल्ट्रा सेटिंग्स की हुई है मैंने और 1080p resolution है यहाँ पे, और कोई भी D L S S F S R on नहीं है। 1080p ultra possible settings. और यहाँ पे देखो हमारा vram यूटिलाइजेशन देखो 7.6 गीगाबाइट और 7.7 के बीच में है। तो इसका मतलब 1080p resolution पे अगर आप अल्ट्रा पॉसिबल सेटिंग्स पे गेमिंग करते हो, वैसे भी ये पिछले साल का टाइटल है और ओरिजिनली ये 2018 का टाइटल है जो कि PS4 में आया था, उसमें इतना vram यूटिलाइजेशन है। एंड एनवीडिया क्लेम कर रहा है this is a 1440p gaming card. अगर मैं इसको 1440p पे चलाऊं, जो कि टेक्निकली हम लोग चला नहीं सकते हैं क्योंकि यहाँ पे इस गेम में लॉक हुआ हुआ है, इसको हम लोग आउटपुट रिजोल्यूशन को चेंज नहीं कर सकते हैं। एंड यहाँ पे पता चल ही गया होगा कि 1440p अगर मेरे पास मॉनिटर होता और मैं इसको अल्ट्रा पॉसिबल सेटिंग्स पे 1440p पे चलाने की कोशिश करता तो vram ऑलमोस्ट मैक्सड आउट हो जाता एंड अपन को स्टटरिंग देखने को मिलता क्योंकि इनफ vram नहीं होता और FPS भी लो हो जाते उसके वजह से। तो इस गेम में आप एकदम किनारे पे खड़े हो, eight G B V RAM ultra possible settings पे एकदम बेस लाइन है यहाँ to run this game flawlessly. अब कुछ लोग बोलेंगे भाई तू अल्ट्रा पॉसिबल सेटिंग्स पे क्यों चला रहा है जब हाई सेटिंग्स पे vram कंट्रोल में रख के चलाया जा ही सकता है, तो जानबूझ के दिखाने के लिए मैं क्यों चलाऊं यार, जब मैंने इतना खर्चा करके इतना महंगा कार्ड लिया है तो मैं अल्ट्रा पे नहीं चलाऊंगा, वो भी 1080p पे खेल रहा हूं। This is a 1440p card, हाँ, बट vram वहां पे इनफ नहीं रहेगा। देखा कैसे एनवीडिया आपको vram के जरिए बुद्धू बना रहा है। कार्ड भले ही केपेबल है रन करने के लिए 1440p पे भी, अभी देखो 110 FPS मिल रहा है, मेरा Ryzen 5 3600 है। अगर अच्छा CPU होता तो और भी ज्यादा FPS मिलते। VRAM के जरिए बॉटल नेक करने की कोशिश कर रहा है आपको एनवीडिया।
और अभी भी जो R T X forty seventy launch हुआ है उसमें ट्वेल्व जी बी की vram आती है and that is also targeted 1440p gaming card. But उस केस में भी मुझे लगता है 1440p पे भी चलाएंगे तो almost ten, ten and half gigabytes of V RAM use कर लेगा वो। सो एनवीडिया क्या कर रहा है ना कि एकदम बेस लाइन पे आपको vram दे रहा है, ताकि दो तीन साल बाद ही वो vram सैचुरेट हो जाए अगर आप लेटेस्ट गेमिंग टाइटल्स चलाना चाहते हो तो इन फ्यूचर, ताकि वो अपने नए कार्ड्स बेच पाए। इसी टॉपिक पे मैंने उस वीडियो में भी बात की थी जो हम लोगों ने आर टी एक्स 4070 का प्रोज एंड कॉन्स बताया था, उसमें मैंने इस बारे में और भी बात की है। अगर उस वीडियो को देखना चाहते हो तो उस वीडियो के कॉन्स वाले सेक्शन में जाके उस चीज़ को देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अपना 1060 था वो थ्री जी बी में भी आया था और सिक्स जी बी में भी आया था। थ्री जी बी वाले की बैंड बज गई क्योंकि आज के डेट में three G B is not enough for ten eighty P triple A gaming modern titles में। वैसे ही ये बहुत ही जल्दी एट जी बी vram भी मिनिमम हो जाएगा एकदम 1080p gaming के लिए। 1440p के लिए तो एटलीस्ट आपको ट्वेल्व जी बी चाहिए आज के डेट में। यहाँ पे आप देख ही सकते हो अब तो seven point eight G B V RAM use होने लग गया। And this is not a newer title, ये almost one and half years old हो चुका है। अब आपको लग रहा होगा मैं बैकग्राउंड में कुछ चला रहा हूँ जिससे vram ज़्यादा यूज़ हो रहा है। नहीं भाई, मैं बैकग्राउंड में कुछ नहीं चला रहा हूँ। यहाँ पे देखो एनवीडिया कंट्रोल पैनल चल रहा है, ये आर जी बी एसरॉक का यूटिलिटी चल रहा है, एक स्टीम चल रहा है, अपना एंटीवायरस चल रहा है, ब्लूटूथ चल रहा है और ये अपना एम एस आई आफ्टर बर्नर। अब हम लोग चलते हैं रेसिडेंट ईविल 4 पे। यहाँ पे रेसिडेंट ईविल गेम्स में क्या होता है, vram फिजिकली सेट करने का होता है। जैसे इस वक्त मैंने यहाँ पे रेसिडेंट ईविल 4 में vram को टू जी बी पे सेट कर रखा है, तो total VRAM uses four point five gigabytes, but वहाँ पे यूज हो रहा है सिक्स पॉइंट फाइव गीगाबाइट। ये कैसे? प्रोबेबली बाकी सब सेटिंग्स के हिसाब से। अब मैन्युअली चाहूं तो मैं इस गेम में vram सेट कर सकता हूं जब तक मेरे कार्ड का vram फुल्ली यूटिलाइज नहीं हो सकता। जैसे थ्री जी बी फाइव पॉइंट फाइव हो गया, फोर जी बी अब रेड हो गया क्योंकि six point four three G B out of seven point zero nine G B दिखा रहा है यहाँ पे। अब फोर जी बी अगर मैंने कर दिया तो यहाँ पे टेक्सचर क्वालिटी बढ़ जाएगी। ये देखो यहाँ पे बढ़ रही है, मैक्सिमम देखते हैं ये कहाँ तक जाता है। एंड ये 1080p रिजोल्यूशन पे है, ये देखो 1080p रिजोल्यूशन, और वो भी मैंने हाईएस्ट सेटिंग्स नहीं की है, मैक्स सेटिंग्स नहीं है। ये सब देखो मोस्टली हाई पे सेट है, हाई टू मीडियम, और बहुत सारी चीजें ऑफ भी है। अगर मैं इसको सिक्स जी बी पे करता हूं तो एट पॉइंट टू नाइन चला जाता है, जो कि एट जी बी से ज्यादा है। अब मैंने हाई एट जी बी पे सेट कर दिया जो कि ten G B V RAM use कर ले रहा है, लेकिन यहाँ पे सैचुरेट नहीं हो रहा है vram, क्योंकि जब भी vram लिमिट के ऊपर जाता है ना तो M S I after burner दिखाता नहीं है, कभी-कभार फ्रीज हो जाता है वहीं पे। बट विजुअली उतना कुछ खास चेंज में नजर नहीं आ रहा मेरे को vram के हिसाब से। सो डेवलपर्स ने ये अच्छा किया है रेसिडेंट ईविल गेम्स में कि dedicated texture quality for VRAM यहाँ पे सेटिंग्स दिया है, जिससे अगर आपका vram कम भी हो तो भी आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। दूसरे गेम्स में ऐसा ये नहीं मिलता है सेटिंग्स, जिससे आप vram को कंट्रोल कर सकते थे without losing any other settings की क्वालिटी।
एंड नेक्स्ट गेम जिसके वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जो कि है last of us part 1, जिसका मैंने जब गेम प्ले रिकॉर्ड करने बैठा तब भाई एक तो ये गेम इतना स्टटर करता है ना, इतना स्टटर करता है ना कि पूछो मत। ऊपर से सीपीयू यूटिलाइजेशन भाई इतना हैवी है इस गेम का, देखो जीपीयू से ज़्यादा तो सीपीयू यूटिलाइज हो रहा है। मतलब Ryzen 5 3600 को भी ये बॉटलनेक कर देता है, मतलब नब्बे नब्बे पंचानवे परसेंट Ryzen 5 3600 का यूटिलाइजेशन है इस गेम में। और मैंने पढ़ा भाई, यूट्यूब पे भी देखा कि भाई ये गेम बहुत ही अनऑप्टिमाइज्ड वे में पीसी पे लॉन्च किया गया है और मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे भी 1080p पे 8GB VRAM आसानी से कंज्यूम कर ले रहता है। मैं अभी दिखाऊं, यहाँ पे ऑप्शंस में जाओगे आप, ग्राफिक्स में आप देखो यहाँ पे VRAM कंजम्पशन वाला एक ग्राफ है। अभी मैंने क्या सेटिंग्स लगा रखी है देखो, ये हाई, ये देखो low, medium, medium, high, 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 ये देखना, बाकी सब कुछ ऑफ लो पे है, तो भी ये भाई 7.5 GB कंज्यूम कर रहा है। अगर मैं कुछ भी इसमें छेड़खानी करूंगा ना, जैसे देखो ये मैंने कस्टम पे सेट कर रखा है ना, अगर मैं कस्टम से इसको हाई पे सेट करता हूँ एग्जैक्टली 8GB के आसपास। अगर मैं 1080p अल्ट्रा पे भी सेट कर देता हूँ, भाई देखो 1080p अल्ट्रा पे साढ़े दस जी बी कंज्यूम करेगा ये। देखो रेड हो जाता है यहाँ पे, वार्निंग इनसफिशियंट VRAM यूजेस। और एक बात और, यहाँ पे मैंने DLSS को क्वालिटी पे रख रखा है, जिससे ये 720p पे रेंडर हो रहा है और अपस्केल हो रहा है 1080p रिजोल्यूशन पे। अगर मैं इसको ऐसे सेट कर देता हूँ तो क्या होगा? एंड अगर मैं DLSS क्वालिटी जो है उसको भी ऑफ कर देता हूं डिफॉल्ट, यस, वो पहले ही वार्निंग दे रहा है मुझे इनसफिशिएंट VRAM। अब तो भाई 11 GB यूज कर रहा है 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स। ये देखो this is what you get, क्योंकि VRAM मैक्स्ड आउट हो रखा है। अब खाली स्टटरिंग होगी क्योंकि VRAM enough ही नहीं है, तो वो लोड ही नहीं कर पा रहा ठीक से, इसीलिए इतना स्टटर आ रहा है। वहीं पे, वहीं पे अगर मैं सेटिंग्स को एकदम लो भी कर दूं ना, जैसे ये एकदम लो, F to apply changes, एक तो इसके बाद गेम इतना गंदा दिखने लगता है ना, एकदम कार्टून टाइप का दिखने लगता है। ऊपर से देखो फिर भी VRAM यूटिलाइजेशन देखो छह GB है 1080p लो सेटिंग्स पे। I know this is very unoptimized title, लेकिन आप समझ गए होगे कि भाई 1080p रिजोल्यूशन पे अब एकदम मिनिमम है। अगर आप अल्ट्रा सेटिंग्स पे गेमिंग करना चाहते हो तो VRAM 8GB कम से कम होना चाहिए। 6GB भाई एकदम बॉर्डर लाइन पे हो, फिर आपको मीडियम टू हाई सेटिंग्स का मिक्सचर लगाना पड़ेगा, तब 6GB VRAM में जाके आप ट्रिपल ए गेम्स खेल पाओगे मॉडर्न वाले आज के डेट पे। 8GB VRAM तो अब मिनिमम हो गया एकदम, अगर आपको हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स या फिर रे ट्रेसिंग ऑन करके 1080p पे खेलना है। एंड अगर आपको 1440p पे अल्ट्रा सेटिंग्स की गेमिंग करनी है तो एटलीस्ट आपको 16 GB RAM चाहिए टू बी फ्यूचर प्रूफ अगले 4-5 सालों के लिए।
क्योंकि जैसे जैसे गेम्स डिमांडिंग होते जा रहे हैं वैसे vram ज़्यादा कंज्यूम करेंगे। एंड 12 GB vram जो RTX 4070 में लॉन्च किया है, 4070 Ti में भी एनवीडिया ने वो यही सोच के लॉन्च किया है कि भाई भले ही कार्ड का परफॉर्मेंस केपेबल हो उस गेम को चलाने के लिए जो भी नए ट्रिपल ए टाइटल्स आएंगे, बट अगर आपका vram ही bottleneck वहां पे हो जाएगा, सैचुरेट हो जाएगा जैसे इस गेम में हो रहा था, तो आप कैसे चला पाओगे? फिर आप नेक्स्ट सीरीज के कार्ड पे देखोगे जो कि एनवीडिया चाहता है। ऊपर से इनका जो फ्रेम जनरेशन है, नया टेक्नोलॉजी जिससे आपके फ्रेम रेट्स डबल हो जाते हैं एआई के मदद से, उसको अगर आप ऑन करते हो तो एडिशनली ज़्यादा vram और कंज्यूम करता है गेम, क्योंकि उसको फ्रेम्स बीच में लगाने होते हैं जो भी graphics card के तरफ से, सीपीयू के तरफ से रेंडर हो रहा होता है ना फ्रेम्स उनके बीच में, तो वो और vram कंज्यूम करते हैं। तो 12 GB मेरे हिसाब से 1440p gaming के लिए आज के डेट में ट्रिपल ए गेम्स पे एकदम बॉर्डर लाइन है, और 1080p पे आज के टाइम पे 8GB vram एकदम बॉर्डर लाइन हो गया है, और हो सकता है इससे क्रॉस भी हो जाए जैसे जैसे न्यूअर टाइटल्स आते जाएं उसके हिसाब से। दोनों में से एक ही चीज़ कर सकते हो, या तो सेटिंग स्लो करके चलाओ या फिर नए कार्ड लो अगर आपको ज़्यादा शौक है, क्योंकि गेम भी तो भाई इतना खर्चा कर रहे हो graphics card में, तो गेम भी तो सुंदर दिखना चाहिए। गेम इतने अच्छे अच्छे बन क्यों रहे हैं? एक तो होता है कि भाई आप खेलोगे, दूसरा लगना भी तो चाहिए अच्छा दिखने में, तो एटलीस्ट हाई सेटिंग्स पे तो चलाओगे ना। बाकी यही थी कहानी। इस गेम को मैंने खेला, इसका गेम प्ले रिकॉर्ड किया मैंने पार्ट वन, बहुत ही जल्दी फायर गेमिंग चैनल पे आ जाएगा, तो उस चैनल को भी ज़रूर चेकआउट कर लेना। उस चैनल पे गेमिंग होती है और इस चैनल पे होता है PC build content and PC parts के बारे में नॉलेज। बाकी यही मेरे दिमाग में आया तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब आप कौन सा कार्ड लोगे जाके, अगर आप नया कार्ड लेने का सोच रहे थे बजट में, क्योंकि 8GB VRAM के साथ ही सारे कार्ड्स आते हैं, बस एक एक्सेप्शन है RTX 3060 जो कि 12GB VRAM के साथ आता है। मुझे तो ये समझ में नहीं आता भाई RTX 3060 12GB VRAM के साथ लॉन्च क्यों किया एनवीडिया ने, जबकि इससे पावरफुल 3060 Ti, 3070 and 3070 Ti जो मेरे पास है वो 8GB VRAM के साथ आते हैं, जानबूझ के, ताकि vram bottleneck हो जाओ आप।
अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।
And same with the case of RTX 3080 जो कि 10 और 12 GB दोनों vram के साइजेस के साथ आता है, वो भी टारगेटेड था 4K gaming के लिए। बट 4K gaming 10 GB 12 GB में क्या इनफ है? अब एनवीडिया ने तो लॉन्च के टाइम पे 3080 में 4K gaming का बेंचमार्क्स दिखाया था, लेकिन एनवीडिया की स्ट्रेटेजी थी vram में फंसाने की। नहीं तो एनवीडिया 3090 में सिर्फ 24 GB VRAM क्यों देता है? 3080 में डायरेक्ट आधा हो गया 12 GB VRAM। ऐसा क्यों है? क्योंकि आपको 4000 सीरीज खरीदने के लिए वो लाइन में लगाना चाहता है, इसीलिए। तो एंड में कंक्लूजन यही है कि भाई 1080p resolution पे ट्रिपल ए गेम्स चलाना चाहते हो अगर आप अल्ट्रा सेटिंग्स पे, तो 8GB VRAM एकदम बॉर्डर लाइन है। 6GB VRAM is not enough, 8GB VRAM is border line. अगर आप 1440p की गेमिंग करना चाहते हो तो 12GB VRAM is the border line, क्योंकि 8GB से ज़्यादा vRAM कंज्यूम करेगा गेम।
बट 12 GB से कम करेगा। सो यस, कार्ड्स तो बड़े अच्छे अच्छे लॉन्च हो रहे हैं, लेकिन vram पे कोई ध्यान नहीं दे रहा। मेरा ध्यान आया vram पे जब मैंने ये गेम खेला तो मुझे ये बात क्लिक हुई माइंड में, तो मैंने ये वीडियो बनाया। कार्ड्स तो अच्छे अच्छे लॉन्च हो रहे हैं, लेकिन vram सफिशिएंट नहीं दिया जा रहा to create that VRAM bottlenecking effect. बाकी इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो ये वीडियो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को। बाकी गेमिंग में इंटरेस्ट हो तो गेमिंग चैनल ज़रूर चेकआउट कर लेना। तुम्हारी भाई का गेमिंग चैनल है, सपोर्ट दिखाओगे तो मैं ऐसे ही वीडियोस इस पर डालते रहूँगा कंसिस्टेंटली। बाकी मिलते हैं अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।